अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद सब ठीक होगा, अल्लाह का शुक्र हम सब ठीक हैं। जो आज मेरे किचन में रेसिपी बन रही है ना, वो तो आपने टाइटल में देख ली होगी, जो 15 मिनट्स में रेडी होगी, जिसके लिए आपको ओवन की और स्टोव की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। उस रेसिपी का नाम है oreo cake. इस रेसिपी के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, आइए देखते हैं।
oreo cake बनाने के लिए आपको यहाँ पे नाइन स्लाइसेस चाहिए ब्रेड की, साथ ही आपको चाहिए oreo के पैक्स। अगर आपके पास बिग पैक है तो आप वो यूज़ कर लें, और साथ ही आपको चाहिए किट कैट, डेयरी मिल्क। आपको जो भी चॉकलेट पसंद है आप वो यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आपको चाहिए जो भी आप स्प्रिंकल्स यूज़ करना चाहते हैं वो ले लें। और सबसे पहले जो नाइन स्लाइसेस है ना, उनके जो साइड्स हैं वो आप इस तरह से कट कर लें। मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में करके दिखा रही हूँ। नाइन स्लाइसेस की जो साइड्स हैं वो मैंने कट कर ली हैं और थ्री स्लाइसेस को मैंने साइड पे कर दिया है। सिक्स स्लाइसेस मैंने यहाँ पे ली, जिसका थ्री थ्री सेट करके आपने इस तरह से बाउल रख के इसको सेमी सर्कल में कट कर लेना है। और बाउल रख के आप लोग इजी कट कर सकते हैं, कोई मुश्किल बात नहीं है, बस आपने इसको अच्छी तरह से कट कर लेना है। ये देखिए थ्री स्लाइसेस हो गई। इसी तरह जो बाकी थ्री स्लाइसेस हैं ना, उनको भी मैं ईजिली इसी तरह कट कर लूँगी। और आप ये देख सकते हैं कि जो ब्रेड का हार्ट शेप है कितना ईजी बन गया है। आपने जो नेक्स्ट स्टेप करना है कि जो oreo का पैक हो आपने ओपन करके उसके बिस्किट जो है ना आपने ब्रेक करके एक बाउल में डाल लेने। अगर आप चाहें तो अंदर से क्रीम सेपरेट कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं की। बस आपने अब ये सारे जो बिस्किट्स हैं इसको चॉपर में ऐड करना है। साथ मिल्क ऐड कर दें इसमें हाफ कप। और अच्छी तरह से चॉप करने के बाद इस तरह की जो कंसिस्टेंसी है ना हमें चाहिए, ना ज़्यादा थिक होनी चाहिए ना ज़्यादा रनी होनी चाहिए, इस तरह की पेस्ट हो। oreo का पेस्ट बनाने के बाद अब बनाएंगे हम सिरप। टू टेबल स्पून आपको चाहिए शुगर, थ्री टेबल स्पून आपको यहाँ पे चाहिए पानी, और आपने इनको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि एक अच्छा सा सिरप बन जाए। और फर्स्ट यहाँ पे प्लेट में मैंने थोड़ी सी पेस्ट लगा दी है ताकि जो हमारी ब्रेड है ना वो इसके साथ स्टिक कर जाएगी और अपनी जगह से हिलेगी नहीं। और हार्ट शेप बनाने का जो ट्रिक है वो मैं आपको पहले बता देती हूँ। आपने सबसे पहले लगाना है स्क्वायर का पीस, उसके बाद जो आपने सेमी सर्कल किए थे ना उसको आपने इसकी साइडों पर रख देना और परफेक्ट आपका हार्ट शेप रेडी हो जाएगा। सबसे पहले आपने एक लेयर लगानी है ब्रेड की, उसके बाद आपने लगाना है शुगर का सिरप। शुगर का सिरप आपने ज़्यादा नहीं लगाना, जस्ट अ लिटल, क्योंकि अगर आप ज़्यादा लगाएंगे तो ब्रेड टूट जाएगी। और अगर आपकी ब्रेड हार्ड है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा लगा लें। उसके बाद जो हमने oreo की पेस्ट लगाई थी वो आपने लगा देनी है। उसके बाद अगेन आपने वही प्रोसेस करना है, एक लेयर आपने ब्रेड की लगानी है, शुगर सिरप लगाना है और फिर लगा देनी है oreo पेस्ट। और ब्रेड अच्छी तरह से लगाने के बाद जो oreo पेस्ट है ना आपने उसकी से सारी जो साइड्स है ना उसकी अच्छी तरह से कवर कर देनी है, ये देखें। और बस आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपकी जो पेस्ट है ना वो ज़्यादा फ्लोई नहीं होनी चाहिए। अगर वो ज़्यादा फ्लोई होगी ना तो वो फिर ब्रेड के साथ ना जो सेट नहीं हो सकेगी अच्छी तरह से। और स्टार्टिंग में आप जो दूध है ना, अगर आप बिगनर्स हैं तो फिर वो थोड़ा थोड़ा करके आप ऐड करें, ज़्यादा आपकी जो पेस्ट है ना वो फ्लोई नहीं होनी चाहिए।
फ्रिज में रखने के बाद केक अब आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे डेयरी मिल्क लेनी है। डेयरी मिल्क आपकी अच्छी तरह से हार्ड होनी चाहिए और आपने इसको अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना। अगर आपको लगे कि चॉकलेट मिड में मेल्ट हो रही है तो फाइव टू सिक्स मिनट के लिए आप इसको फ्रिज में रख दें। फाइनली जो चॉकलेट श्रेड करके मैंने फ्रिज में रखी हुई थी ना, अब आपने इसको पूरे केक के ऊपर अच्छी तरह से स्प्रिंकल कर देना ताकि केक जो है ना पूरा अच्छी तरह से कवर हो जाए। और इसकी जो साइड्स है ना, इसमें आप कार्ड ले लें कोई आ, किसी भी चीज़ से आप इसको अच्छी तरह से कवर कर दें। बाई हैंड मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप बाई हैंड इसको कर, कवर करने की कोशिश करेंगे ना तो केक डिस्टर्ब हो सकता है। सो फाइनली यहाँ पे केक को कर रही हूँ मैं डेकोरेट। यहाँ पे मेरे पास कलरफुल जो बंटीज़ होती हैं वो थी, वो मैंने ऐड कर दी हैं। आपका जो दिल करता है आप यहाँ पे इसके ऊपर कर सकते हैं, जो आपके दिल करता है आप डेकोरेट करें। और मेरे पास किटकैट की यहाँ पे स्टिक्स थी, वो भी मैंने ऐड कर दी। और Oreo के छोटे छोटे जो स्मॉल साइज़ के बिस्किट्स होते हैं ना, वो भी मेरे पास पड़े हुए थे, तो वो भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दी। और साथ ही मेरे पास ना कलरफुल स्मॉल से बीड्स पड़े हुए थे, वो भी मैंने यहाँ पे स्प्रिंकल कर दी। और ये देखिए चूल्हा जलाए हुए बगैर ओवन स्टार्ट किए हुए फिफ्टीन मिनट्स में हमारा केक रेडी हो गया। तो जब भी आपके घर गेस्ट आएँ तो आप उनको बना के ज़रूर खिलाइएगा, क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हैं ये हमारे घर में नॉर्मल मौजूद होती हैं। अगर आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट्स में आपने ज़रूर बताना।
अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हैं हमें बहुत ज़्यादा इंकरेजमेंट मिलती है और आपके कमेंट्स का भी मुझे बहुत ज़्यादा वेट रहता है। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।